आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में किसी का Number Block कैसे कर सकते हैं या फिर किसी को ब्लॉक कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो किसी का Number Block करने के लिए आप अपने फ़ोन में सबसे पहले ओपन करिए अपने फ़ोन के डायलर को, यानी कि जिससे आप कोई नंबर या फिर कॉल डायल करते हैं। तो अपने फ़ोन के डायलर को ओपन करेंगे। अब डायलर में आने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट्स का, तो कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करिए। अब कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपके फ़ोन के सारे कॉन्टैक्ट्स आ जाएंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं आपके सारे कॉन्टैक्ट आ चुके हैं। अब जिस नंबर को आप ब्लॉक करना चाहते हैं उस कॉन्टैक्ट पे क्लिक करेंगे, यानी कि उस नंबर पे क्लिक करेंगे। नंबर पे क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। अब ऊपर आपको मिलेगा तीन डॉट का एक ऑप्शन, यानी कि थ्री डॉट का एक ऑप्शन, इस पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे ऐसा इंटरफेस आएगा। अब नीचे देख सकते हैं एक ऑप्शन आएगा ब्लॉक नंबर्स का, तो ब्लॉक नंबर्स पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर फिर से कंफर्म करने के लिए ब्लॉक का ऑप्शन आएगा, ब्लॉक पे क्लिक करेंगे और नंबर आपका ब्लॉक हो जाएगा, यानी कि इस नंबर से अब इनकमिंग कॉल आपके नंबर पर नहीं आएगी, यानी कि आपके फ़ोन में इस नंबर से अब कॉल नहीं आएगा। अब अगर Number Block नहीं होगा तो इसका दूसरा तरीका है। तो दूसरा तरीका यूज़ करने के लिए सबसे पहले इसे अनब्लॉक कर लेंगे। अब दूसरा तरीका है, जब आप अपने फ़ोन के डायलर में आएंगे, कॉन्टैक्ट्स में आएंगे, तो ऊपर तीन डॉट का ऑप्शन आएगा, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद एक सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। अब उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। एक ऑप्शन आपको मिलेगा ब्लॉक लिस्ट या फिर एक ऑप्शन आपको मिलेगा ब्लॉक्ड नंबर्स, इस पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा ऐड आ नंबर, इस पे क्लिक करेंगे। फ़ोन नंबर पे क्लिक करेंगे, जिसका नंबर आप ब्लॉक करना चाहते हैं वो नंबर एंटर करिए। तो जैसे कि हम वो नंबर एंटर करेंगे जिसको ब्लॉक करेंगे। नंबर एंटर करने के बाद ब्लॉक पे क्लिक करेंगे और अब आपका नंबर सक्सेसफुली ब्लॉक हो जाएगा। तो दो तरीके मैंने आपको बता दिए हैं, इस तरह से नंबर को ब्लॉक कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।